नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों धनिया और जीरा सिर्फ खाने का स्वाधी नहीं बढ़ाते हैं बलकि यह आपकी किस्मत को भी बदल सकते हैं दनिया और जीरा ये दोनों ही अपने आप में विशेश और शदिय गुण लिए हुए पाए जाते हैं लेकिन इनके टोटके काफी कारगर साबित होते हैं इसलिए आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ खास टोटकों के बारे में बताने वाले हैं लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले एक बार आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अबश्य कर लें वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में लिखें जय बजरंग बली क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए लाते रहते हैं ऐसे ही चवर्दस वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुक्मई बना सकते हैं और जी सकते हैं घर में हर तरह की प्रगत्ती के लिए वे समर्दी के लिए प्रति दिन पूजा पाठ की जाती है दर्म गरंतों वे सास्त्रों में बहुत से चोटे चोटे उपाए बताए हैं जिनका बहुत बड़ा महत्व है यदि इनका सही तरीके से पालन किया जाए तो व्यक्ती की जिन्दिकी बदलते देर नहीं लगती दोस्तों अब मैं बात करूँगा अपने आज की इस वीडियो के बारे में और आज के इस टॉपिक के बारे में सबसे पहले आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे देवी माता लक्षमी को प्रसन करके हमेशा के लिए अपने घर में विराजमान करने का एक खास और अचूग तोटका दोस्तों किसी भी दिन देवी माता की मूर्ती के सामने आप एक लाल रंग का कपड़ा बिचा लेने के बाद आप इस पर एक मुठी जीरा और कुछ हो सके तो चांदी के शिक्के अर्थवार आप कोई भी शिक्के अवश्य रख दीजिए लेकिन आप ध् कि आर्टी कीजिए ऐसा करने के बाद आप लाल कपड़े को लपेट करके एक पोटली नुमा बना लें जिसमें आपने जीरा और साथ ही कुछ सिक्के रखे थे और इन्हें अपने तिजोरी या फिजहां भी आप धन रखते हैं वहाँ पर रख लीजिए इस टोटके से देवी की माता लक्षमी का इतना जवर्दस्त आपके उपर आश्परद बन जाता है कि आपके घर के सभी सदस्यों की उन्नती रातो रात होने लगती है दोस्तों अगर आप लाग कोशिस कर चुके हैं कड़ी मेहनत कर चुके हैं लेकिन फिर भी आपके घर में पैसा नहीं आता है और अगर आप ही जाता है तो आपके घर में टिकता नहीं है आपकी आर्थिक इस्तिती सही नहीं रहती है तो आप हरे धनिय का ये उपाय अवश्य कीजिए किसी भी दिन माता लक्षमी को याद करके हरा धनिया आप गाय को खिला दीजिए ऐसा करने से आपकी आर्थिक इस् और साथी टिकने भी लगेंगे आप दिन दुनी राज चोगनी तरक्य करने लगेंगे इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको बाजार से थोड़ा सा हरा धनिया लेकर कि आना है उसे पानी से धोड़नेने के बाद अच्छी तरह से स्वच्छ कर ले और अपने घर में जहां दूआ दिखा दे दूआ दिखा देने के बाद आपको एक गाय जो की बैटरी हुई हो उसके पास जाना है और गव माता को इस हरे धनिये को खिला देना है हरा धनिया जब गव माता पूरा खा ले तब उनके मस्तक पर हाथ फेड़ते हुए आप उनके कान में अपनी सभी मन कामनाएं कह दे ऐसा करने से आपके घर में हमेशा के लिए पैसा टिकने लगेगा दोस्तों अक्सर ऐसा होता है कि जब कोई व्यक्ति काम्याबी की शीड़ी चड़ने लगता है तो उसके आसपास के लोग उससे चड़ने लगते हैं और उसके बहुत से दुस्मन पैदा हो जाते हैं और उसके ऊपर कभी-कभी ऊपरी बाधा या फिर नजर दोस्त विप्रीत कारे लेूद करने लगते है अगर आपको भी ऐसा महसूस हो रहा है कि आपके उपर performing कुछ करा दिया है या फिर आपके घर में कोई नकारतमक्षक्षक्ति मौझूद है या फिर आपके गर के किसी सदस्य को या फिर आपके घर में जो बरक्कत है उसको नजर लग गई है तो आप से वल एक तोटका कीजिए आप जीरे के कुछ दाने अपने उपर से साथ बार उतार ले और फिर एक कपूर जलाकर जलती हुई आग में इन जीरों के साथ दानों को डाल दे बस आप को ऐसा करते वक्त कोई भी देख न ले ऐसा करने से आपकी सभी नकारत्मक शक्तियां उपरी बाधा वे नजर दोस आदी खतम हो जाएगा और आप पर और आपके घर के पूरे सभी सदस्यों पर सकारत्मक उर्जा का प्रवाब बना रहेगा कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आ आपका पैसा कहीं अटक जाता है तो तांत्रिक शास्त्र के अनुसार अगर आपका पैसा कहीं अटका हुआ है या फिर आपके कारे जो भी आप काम करते हैं वो बनते-बनते बिगड़ जाते हैं तो आप किसी भी दिन एक कागज पर पैसे लेने वाले का नाम लिख उस कागज पर अपने कार्य का नाम लिख देजिए और उसके बाद उसमें धनिया डाल कर एक पुडिया बना लें फिर इस पुडिया को भेते हुए पानी पर अपने मस्तक से एक बार स्पर्ष करवाने के बाद प्रवाहित कर दे लेकिन आपको देखना ये है कि ध्यान ये र बन जाएंगे और आपका जो भी कार्य अटका हुआ था वह भी बनने लगेगा तो दोस्तों आज की वीडियो में केवल इतना ही कल फेर आपसे मुलाकात होगी एक और नई जबर्दस वीडियो के साथ तब तक के लिए देव में जादत धन्यवाद और कमेंट बॉक्स में लिखना ना भोलें जय बजरंग बली